Hello everyone, I am your third class teacher from Shah Satnam ji girls school Taranagar. तो आज बेटा हम हिंदी ग्रामर में हमारा चैप्टर करेंगे नेक्स्ट चैप्टर वर्ण। वर्ण क्या होते हैं? अल्फ़ाबेट्स, यानी कि जो हम वर्ण को दूसरी भाषा में बोलते हैं अक्षर, इसी का एक रूप है अक्षर। अक्षर क्या होता है आपको पता है? अक्षर यानी कि ये जो पूरा है इसको अक्षर नहीं बोलेंगे, ये तो होता है शब्द। अक्षर होता है सिंगल सिंगल एक एक अक्षर, ठीक है, सिंगल सिंगल जो हमने मान लो कै लिख दिया, फै लिख दिया, मैं लिख दिया, ये जो अलग अलग है ना, अकेले अकेले, ये अक्ष, अक्षर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं ये? इनको बोल देते हैं अक्षर बोल दो, वो बोल दो, वर्ण बोल दो, ठीक है। इस तरह से ये क्या है, इनके दो नाम होते हैं, वर्ण बोल दो या अक्षर बोल दो। तो ये सब क्या है, वर्ण हैं, अलग अलग। अगर हम इन्हीं को जोड़ दें, इनको जोड़ के लिख दें, कोई भी दो या तीन वर्ड, दो वर्ड जोड़ दिए, तो अब ये वर्ण नहीं रहेंगे, अब ये बन जाएगा शब्द, एक सही शब्द। एक और जोड़ दो, दो अक्षरों वाले शब्द, तीन अक्षरों वाले शब्द, हम कहते हैं ना दो अक्षरों वाले शब्द, दो अक्षरों वाले शब्द, तीन अक्षरों वाले शब्द, अक्षर यानी कि तीन हो गए ना ये अक्षरों वाले शब्द, तो ठीक है। आ, तो हम वर्ण आपको पता चल गया क्या होता है। वर्ण क्या होता है? एक अकेला अकेला अक्षर, उसे वर्ण कहते हैं। और इन्हीं वर्णों को जोड़कर सही शब्द बनाया जाता है और सही शब्दों को जोड़कर एक वाक्य बनाया जाता है। तीन स्टेप है बेटा, हमेशा अपने ध्यान में रखना। पहला होता है अक्षर यानी कि वर्ण, फिर वर्ण से बनते हैं शब्द, सही वर्णों को जोड़कर। अब आप लिख दो, ऐसे लिख दो, आ, मतलब कुछ भी मैंने आ, आपने ये लिख दिया, सपोज़ ये कोई वर्ड नहीं है, कुछ समझ आ रहा है ये क्या है, करतस, ऐसे कर सत, कुछ ऐसा कुछ लिख देती हूँ मैं, नहीं तो ये शब्द तो बन गया एक, पर ये सही शब्द नहीं है। सही शब्द क्या होएगा, कसरत, ठीक है। तो वर्णों को सही तरीके से लिखना वो शब्द कहलाता है। पहले आते हैं वर्ण, फिर आता है शब्द, और सही शब्दों को सही तरीके से लिखकर एक जब बनता है तो वो क्या बनता है, वाक्य, पूरी एक लाइन बनती है, ठीक है। पहले नंबर पे वर्ण, अकेले अकेले अक्षर, फिर उन अक्षरों को जोड़कर सही शब्द बनाया जाता है, फिर सही शब्दों को एक सेंटेंस के अंदर लिखा जाता है, तो वो बनते हैं वाक्य। ओके, आज हम कर रहे हैं अकेले वर्ण। वर्ण में क्या क्या चीज़ें आती हैं बच्चों? क्या आप जानते हैं कि हमारा शरीर अनेक अंगों से मिलकर बना है? जैसे आपको पता है कि हमारे शरीर में अंग हैं, हड्डियां हैं, मांस मांसपेशियां हैं, अलग अलग चीज़ें हैं, कोशिकाएं हैं, ठीक है। तो इसी तरह से भाषा भी अलग अलग क्या है, वाक्यों से या फिर अलग अलग चीज़ों से मिलकर बनी है, जिसमें वाक्यों का प्रयोग होता है, शब्दों का प्रयोग होता है, अक्षरों का प्रयोग होता है, जैसे ए, ई, क, म, एल, है, ठीक है। तो को सबका अलग अलग प्रकार से है। जैसे सबसे पहले आते हैं हमारे हिंदी में स्वर।
स्वर आपको पता है कौन से होते हैं? ए, आ, ई ई, उ ऊ, री, ऋषि, ए ए, ओ ओ, अंग अंग, ठीक है, ये होते हैं स्वर। वर्ण में दो तरह के वर्ण होते हैं, वर्ण में एक आता है स्वर, एक आता है व्यंजन। ये अनार वाले हो गए, ये क, ख, ग, घ, ड़ वाले, ठीक है। और ये जो दो हैं ये इनको बोलते हैं अयोग, अयोग वाह, ठीक है। इनकी गिनती भी स्वर में ही होती है, अयोग वाह, याद रखना। इनको क्या बोलते हैं? इन दोनों को। जैसे ये स्वर हो गए, ये व्यंजन हो गए। पहले ये अलग से लिखे जाते थे, अंग अंगूर आहा, अयोग वाह बोलते थे इनको। क्या बोलते थे? अयोग वाह। परंतु अब क्या है, इनको भी स्वर में ही काउंट करने लगे हैं, स्वर के अंदर ही लिख देते हैं। ओके, तो अब ये सब चीज़ें हमने देख ली कि स्वर कितने होते हैं। स्वर ग्यारह होते हैं, व्यंजन टोटल थर्टी फाइव होते हैं। ओके, स्वर कितने होते हैं? स्वर ग्यारह होते हैं, इलेवन, और व्यंजन थर्टी फाइव होते हैं। ये दो अयोग्य वह हैं, पर इनको स्वर में ही काउंट किया जाने लगा है। तो इससे मिला के मतलब थर्टीन हो गए। वैसे तो यहाँ तक ग्यारह बनते हैं, पर ये दो और मिला लेंगे तो थर्टीन हो जाएंगे। ओके, तो नेक्स्ट पेज पे अब हम क्या करेंगे, संयुक्त व्यंजन। अब व्यंजन हमने पढ़ लिए, क ख ग घ ड च छ ज झ ण, ये सारे व्यंजन होते हैं। पर संयुक्त व्यंजन, अब संयुक्त व्यंजन क्या होता है जी? ठीक है, अब मैं आपको बताती हूँ संयुक्त व्यंजन क्या होता है। जब दो व्यंजन आपस में मिल जाते हैं तो वो संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। दो व्यंजन, सपोज हमने क के पैर में हलंत श, इसको मिला दिया और एक नया वर्ड बन गया। क और श को मिलाने से बनता है अक्ष। क और श को मिलाने से क्या बनता है? जैसे आप अब सपोज़ रेड कलर के अंदर येलो कलर मिला दोगे तो मेरे ख्याल से ऑरेंज कलर बन जाएगा। अगर रेड कलर के अंदर येलो कलर मिला दिया जाए, शायद वो ऑरेंज कलर बन जाएगा। ऐसा होता है। ऐसे ही जब दो व्यंजनों को मिला दिया जाता है तो वो तीसरा व्यंजन नया बन के आता है। ओके, तो वो ये सिर्फ चार ही हैं, ऐसे व्यंजन चार हैं जो ऐसे मिल के बनते हैं। क के अंदर श मिलाओगे तो क्ष बन जाएगा, त के अंदर र मिलाओगे तो त्र बन जाएगा, ज के अंदर अण मिलाओगे तो ज्ञ बन जाएगा, ठीक है, श के अंदर र मिलाओगे तो श्र बन जाएगा। ये चार व्यंजन ऐसे हैं जो ऐसे इनके अंदर मिलाने से ये अलग-अलग ऐसे चार व्यंजन बन जाते हैं। याद रखना, मैंने आपको दो चीज़ें, एक तो मैंने आपको बताया वर्ण क्या होता है, वर्ण के अंदर स्वर होते हैं, व्यंजन होते हैं, ये बताया है ना मैंने आपको। वर्ण होते हैं सबसे पहले तो, फिर होते हैं स्वर व्यंजन। स्वर कितने होते हैं? इलेवन होते हैं। दो क्या होते हैं? अयोग, अयोग वा, जो अंगंगूर और अह है ना, वो क्या है? अयोग वाह है। ओके, उसके बाद आते हैं संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन में ये चार व्यंजन आते हैं, अक्ष, त्र, ज्ञ और श्र। जो आप लास्ट में पढ़ते हो ना, अक्ष, त्र, ज्ञ, श, ठीक है, ये चार क्या है, संयुक्त व्यंजन है। ये दो शब्दों के मेल से बनते हैं, दो अक्षरों के मेल से बनते हैं। ठीक है, दो वर्णों के मेल से यही शब्द बनते हैं। अगर आप किसी और वर्ण को मिलाओगे ना, क और ल को मिलाओगे तो कल बन जाएगा, नया शब्द नहीं बनेगा। नया तो शब्द बनेगा, नया कोई अलग से ये नहीं कि क और ल को मिलाया तो प बन गया, ऐसा नहीं होता है। ठीक है, सिर्फ यही चार ऐसे व्यंजन हैं जिनको मिलाने से क के अंदर क्या मिलाओगे आप, यहाँ पे दिया हुआ क के अंदर श मिलाओगे, क के अंदर श मिलाने से क्या बन जाता है, अक्ष बन जाता है। त के अंदर र मिलाने से त्र बन जाता है और ज के अंदर अण मिलाने से ज्ञ ज्ञानी बन जाता है और एक जो रह गया श के अंदर र मिलाने से श्र बन जाता है। ठीक है, ये अच्छे से लर्न करने हैं आपने। ओके, अब क्या है हमारी स्वर्णमाला के अंदर, अब हम क्या है मात्राएं देखो, ये अ में कोई मात्रा नहीं होती, जैसे हमने कल लिख दिया, इसमें कोई मात्रा नहीं है, सॉरी ल अच्छे से नहीं लिखा गया, ल लिख दिया कल, कम, सम, रम, इनमें कोई मात्रा नहीं है, तो that's mean ये क्या है अ, अकेला अ जिसमें कोई मात्रा नहीं होती। फिर आ की मात्रा होती है, जैसे काम, छोटी की मात्रा होती है, ये वाला किस, बड़ी की मात्रा होती है कील, ऊ की मात्रा छोटे ऊ की, बड़े ऊ की मात्रा, री ऋषि की मात्रा, छोटा ए बड़ा ए, O single O double O, ये मात्राएं होती हैं। ओके, तो इस तरह से क्या है ये मात्राएं बताई गई हैं, जिसको देसी भाषा में बोल देते हैं बारह खड़ी, ऐसे है ना। तो फिर ये क्या है, मात्राएं हो गई। तो अब क्या है, अब नेक्स्ट आता है वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। देखो वर्णों के समूह को वर्णमाला, ये तो नॉर्मली बात है, जब छोटे छोटे अक्षर सिंगल सिंगल अक्षर मिल जाएंगे तो वो क्या है, एक माला के रूप में, जैसे मोतियों की माला नहीं होती, ऐसे वर्णों की माला है ये। इनमें क्या है, जब व्यंजन को मात्रा के बिना लिखना हो तो उसके नीचे हलंत लगाया जाता है। जब हम कोई व्यंजन लिख रहे हैं और बिना मात्रा के लिख रहे हैं तो उसमें क्या है, नीचे व्यंजन के नीचे हम हलंत लगा देंगे, ये हलंत होता है। आपने कई बार देखा होगा, जैसे मान लो आपने र लिखा है, इसके नीचे ऐसे ही कर दिया, ये हलंत होता है। ठीक है, तो मेन चीज़ क्या है, जब व्यंजनों को बिना मात्रा के हमने लिखना है, चलो हम बिना मात्रा के लिखना है भाई, तो उसके नीचे क्या है, हलंत लगा देते हैं ऐसे। ओके, तो अब क्या है, अब रह गया हमारा अंग अंगूर आहा वाला रह गया। अब जो पीछे ऊपर हम बिंदी लगाते हैं अंग अंगूर वाली, अंग अंगूर की, तो इसमें क्या है, अंग, अंग की मात्रा का जो नाक से हवा निकलती है, देखो अंग, ठीक है, हवा केवल नाक से निकलती है जिसके उच्चारण से। कंस, अंग, लंग, अगर आप नाक बंद करके बोलोगे तो बोला नहीं जाएगा। कंस, देखो बोला नहीं जा रहा, नाक से हवा जरूर निकलेगी। नाक बंद करके बोल के देखो, कंस बोल के देखो, अंग बोल के देखो, आप अपनी नाक को ऐसे बंद करके दोनों उंगलियों से और बोल के देखो, हवा आपकी नाक के अंदर रुक जाएगी, निकलेगी नहीं बाहर।
अब बोल के देखो लंगूर, लंगूर, ऐसे देखो सही से नहीं आ रहा। अब मेरे को बोलना है काम, ठीक है, मैं काम सही से बोल रही हूँ, पर आ, ये क्या है, कंघा, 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 अंग की बिंद जब मात्रा आती है, अंग जब बोलते हैं हम, ये बिंदी बोलनी होती है ना, तब हमारे नाक में हवा भर जाती है। तो ये क्या है, अनुस्वर, अनुस्वर जिसके बोलने से नाक से हवा निकलती है, ठीक है। अनुनासिका जिसमें बोलने से नाक और मुंह दोनों से हवा निकलती है। आँख थोड़ी सी मुंह से निकली है और थोड़ी सी नाक से निकली है हवा। मांग, ठीक है, ये वाली बिंदी से तो बेटा सीधी सी बात है, जो ये वाली बिंदी लगाते हैं हम, सिंपल बिंदी लगाते हैं ऊपर किसी भी चीज़ के ऊपर ऐसे सिंपल बिंदी लगा दी हमने, इसमें तो हवा नाक से निकलती है। जब हम चंद्र बिंदी लगा देते हैं इसमें हवा नाक और मुंह दोनों से निकलती है, ठीक है। और विसर्ग, अब ये दो बिंदियाँ हम ऐसे कई बार लगा देते हैं, जैसे प्रातः के पीछे लगी हुई हैं, अतः के पीछे लगी हुई हैं, तो इसको बोलते हैं विसर्ग लगाना। इसका उच्चारण ह की तरह किया जाता है, प्रातः, सुबह, अतः, स्वतः, ह, ह बोला जाता है, एक साइलेंट सा ह होता है। प्रातः, प्रातः, आप बोल देते ना प्रातः, प्रातः नहीं होता वो प्रातः, ह बोला जाता है, ठीक है। र के भी विभिन्न रूप है, प्रकार, कई बार तो प र, र पैर में लग जाता है, है ना, कई बार र ऐसे लग जाता है, तो र के भी कितने सारे रूप हैं। कई बार तो क्या है, जो र है वो पैर के अंदर लग जाता है नीचे, कई बार र क्या है ऐसे दो तरह ऐसे लग जाता है, ट्रक बोलते हैं जैसे हम ट्रक, अब इसको ट्रक पढ़ोगे ना आप, कई बार र क्या है नीचे ऐसे लग जाता है, कृपा, ठीक है। वैसे तो ये ऋषि की मात्रा होती है, आ, इसको हम कैंसिल भी कर दें तो कई बार क्या है र ऊपर लग जाता है, ये वाला, इसको भी तो र ही बोलते हो ना, कै र मैं करम, करम बोलते हो ना इसको आप, ऐसे तो नहीं कि कम कम बोलते हो, कम तो नहीं है ये, क र यानी कि र है, ये र के भी तीन रूप हैं, एक तो नीचे ये वाला, इसको क्या बोलोगे, करम, इसको करम, इसको ट्रक। र की आ रही है ना साउंड, तो र के कितने रूप हैं, तीन रूप हैं, ओके। तो ये हमने किए, अब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे, ओके।
तो बेटा इसकी एक्सरसाइज में क्या है, आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए हुए हैं, जो पहले नंबर पे है क का, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, ये चारों मैंने करवा दिया आपको। अभी जो पीछे चैप्टर में एक्सप्लेनेशन मैंने करवाई है, जो एक्सप्लेन किया है मैंने आपको, ये चारों उसके अंदर आते हैं। जैसे क्ष, त्र, ज्ञ, श्र क्या है, क्या है ये, ये आपको मैंने बता दिया, तो इसलिए मैं दोबारा नहीं बताऊंगी, आप खुद टिक करोगे क्या है ये। डैश को छोड़कर सभी स्वरों पर मात्रा लगती है। अब इनमें से ऐसे कौन से हैं जिन पे, जिस पे मात्रा नहीं लगती, बाकी सब पे मात्रा लगी हुई है, तो वो भी आप खुद से टिक करोगे, ओके। नेक्स्ट हमारा आता है जब व्यंजन को मात्रा के बिना लिखना हो तो उसके नीचे डैश लगाते हैं। क्या लगाते हैं उसके नीचे? ये भी मैंने आपको अभी पीछे बताया, तो वो भी आप खुद टिक करोगे। अंग अंग अह को क्या कहते हैं, क्या कहा जाता है, ये भी अभी करवाया था, तो इसको खुद आप टिक करोगे खुद से। ओके,
नेक्स्ट हमारा आता है मिलान करो, ये मैं करवा देती हूँ। आ की मात्रा देखो कहाँ लगी हुई है, देखो वैसे तो बहुत जगह लगी हुई है, पर हमें ये नहीं कि हम कहीं भी लगा दें तो फिर वो दूसरे वाला कहाँ ऐसे प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आ की मात्रा हम लगाएंगे मालिक, किस पे लगाएंगे? देखो मालिक, आ की मात्रा आ रहा है ना, साउंड आ रहा है ना आ का, मालिक। बड़े की मात्रा कहाँ लगी हुई है? ईश्वर, यहाँ पे लगी हुई है। छोटा ऊ कहाँ लिखा हुआ है? कुत्ता, कुत्ता में लिखा हुआ है। ए की मात्रा कहाँ पे है? कैलाश। एक ए, ए ये वाला होता है ना, एक ही, ये तो सिंगल ए वाली लगेगी, ठीक है। और ए के ऊपर अगर मात्रा लगी है तो फिर डबल ए वाली, तो कैलाश में डबल ए लगा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है? ओ, डबल ओ की मात्रा कहाँ लगी हुई है? कोआ। ओके, ये आपने ऐसे मैच करना है। अब क्या है हमारा इस पे जो है मेन, नीचे लिखे वाक्यों के कुछ शब्दों की मात्राओं का प्रयोग छूट गया। अब ये लाइन लिखी हुई है, एक सेंटेंस लिखा हुआ है, वाक्य लिखा हुआ है, तो इसमें कहीं कहीं मात्राएं लगाना वो भूल गया है, वो मात्राएं हमने खुद लगानी है अब, और सेंटेंस यहाँ पे दोबारा लिखना है। ओके, जैसे कि ये है, अब इसने बिंदी भी दे रखी है, अब यहाँ पे म के ऊपर बिंदी दी हुई है, तो इसका मतलब एक मात्रा यहाँ पे छूट गई है। आप अपनी बुक में देखोगे ध्यान से तो यहाँ पे म के ऊपर आपको एक बिंदी नज़र आएगी रेड कलर की, तो that's mean यहाँ पे एक मात्रा छूट गई है, तो वो हमने लगानी है। तो म के ऊपर क्या लगेगी? एक ही मात्रा, मेरा। आप अच्छे से लगा लेना, कई बार यहाँ अच्छे से लगती नहीं है। मेरा, अब र के बाद भी रेड कलर का डॉट है, तो यहाँ पे कौन सी मात्रा लगेगी? मेरा शरीर मजबूत हो गया है। अब ये नहीं कि आपने सिर्फ यहाँ पे लगा के छोड़ दिया, अब यहाँ पे जो पीछे जगह दी हुई है ना, ये वाली, ये जो जगह दी हुई है, आपको ये सेंटेंस यहाँ पे दोबारा लिखना है। मेरा शरीर मजबूत हो गया है, सभी बच्चों ने लिखना है ये। ओके बेटा, नेक्स्ट हमारा आता है, अब देखो मुसीबत, मुसीबत, ई की मात्रा रह गई थी, में घबराना नहीं चाहिए। ओके, है के ऊपर आएगी, मेरी ए के ऊपर लग गई, थोड़ी जगह कम है। और फिर ये पूरा सेंटेंस अच्छे से यहाँ पे लिखना है आपने। नेक्स्ट हमारा चौकीदार पहरा दे रहा है, यहाँ पे भी लिखना आपने चौकीदार पहरा दे रहा है, ठीक है। इस तरह से आपने ये बेटा सारा बुक वर्क है, बुक में करना है अच्छे से समझ के पूरा। ओके।